हेलो दोस्तों, इस वीडियो में काफ़ी इजी चीज़ बताने वाला हूँ जिसमें आप ऑप्शंस में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कर सकते हैं इंट्राडे बेसिस पे। काफ़ी सिंपल चीज़ है, आपको ज़्यादा कुछ इंडिकेटर्स लगाने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा चीज़ें देखने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी सिंपल सा ट्रिक है। मैं आज की बात बताता हूँ, आज मैंने क्या किया था। पहले तो मैंने यहाँ पे ये एक रेजिस्टेंस मार्क कर ली थी। अब रेजिस्टेंस मार्क करने के बाद मैं वेट कर रहा था कि ये ब्रेकआउट दे, या तो फिर नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता तो नीचे के साइड डाउन साइड में हम लोग ट्रेड करते, बट आज के दिन ऊपर के तरफ ब्रेकआउट दिया है। तो यहाँ पे जब आया, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं बारह बज के दस मिनट के आसपास ब्रेकआउट दिया है। उसके बाद आपको जाना है ट्रेडिंग टिक पे, उस पर आपको ये Nifty का चार्ट मिलेगा कॉल वर्सेस पुट के अंदर। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे बारह बज के दस मिनट पे कॉल ऑप्शन ज़्यादा थे, पुट ऑप्शन कम थे। एंड जैसे ही नेक्स्ट टिक बना कॉल ऑप्शन घटने लग गया और पुट ऑप्शन बढ़ने लग गया। तो यहाँ पे मैंने सिंगल लॉट बाय किया ये देखने के लिए कि क्या ट्रेंड बनता है। उसके 10 मिनट बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉल और पुट ऑप्शन इंटरसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे से। पुट के तरफ open interest बढ़ रहा है और कॉल के तरफ घट रहा है। जब कॉल के तरफ ऑप्शन घटता है, open interest घटता है, तब आपको कॉल बाय करना है। यहाँ पे मैंने और मल्टीपल लॉट्स ऐड किए एंड उसके बाद आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा एक अपसाइड देखने को मिला। और Nifty, bank Nifty का जो पुट ऑप्शन है उसमें open interest बढ़ता हुआ नज़र आया। इस चीज़ को फॉलो करने का काफ़ी सिंपल ट्रिक है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं पुट ऑप्शन ज़्यादा है तो आपको कॉल बाय करना है, कॉल ऑप्शन अगर ज़्यादा होता है तो पुट बाय करना है। जिस दिन ये दोनों सेम रहेंगे, ऑलमोस्ट सेम आसपास में, उस दिन ये समझ लीजिए कि market कंसोलिडेशन में जाने वाला है। सुबह तक अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं सिमिलर रेंज में घूम रहा था, थोड़ा ऊपर नीचे था, तो market भी रेंज बाउंड था। बट जैसे ही यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है, कॉल स्क्वायर ऑफ होने लग गए एंड पुट में open interest बढ़ने लग गया। यानी कि जो ऑप्शंस राइटर्स हैं वो पुट बेचने लग गए, ताकि जैसे ही market trend ऊपर जाए तो पुट का प्रीमियम घटने लगे और उनको प्रॉफिट हो। वहीं हम रिटेलर सोचते हैं कि हम यहाँ पे अभी पुट बाई कर लेते हैं, market काफ़ी ऊपर आ गया, ऐसे गिरेगा, बट ऐसा नहीं होता है, ऑपोजिट डायरेक्शन में जाता है। तो जब भी आपको ऐसा कोई ट्रेंड नज़र आए तब आप ऑपोजिट साइड का ट्रेड लीजिए, आपको काफ़ी अच्छा मुनाफा होगा। अब हम चलते हैं कल यानी कि मंडे के दिन में क्या कर सकते हैं इस स्ट्रैटेजी को फॉलो करके, उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहली बात, यहाँ पे ये एक रेजिस्टेंस मुझे दिख रहा है 42,400, और वहीं नीचे में अगर मैं सपोर्ट की बात करूँ तो सपोर्ट मुझे 42,300 के आसपास दिख रहा है। अब ज़रूरी नहीं है कि market इसी रेंज में ओपन हो, ऊपर भी हो सकता है नीचे भी हो सकता है। ऊपर में जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस मुझे दिख रहा है वो है 42,450 और नीचे में जो सपोर्ट है वो है 42,270 के आसपास। अब मंडे के दिन अगर market ऊपर खुलता है और कॉल ऑप्शन मुझे ज़्यादा दिखते हैं, open interest ज़्यादा दिखता है, तो मैं पुट बाई करूँगा। वहीं अगर नीचे ओपन होता है और पुट ऑप्शन मुझे ज़्यादा दिखते हैं तो मैं कॉल बाई करूँगा। यहाँ पे सपोर्ट लेके रिवर्स होने का चांसेस ज़्यादा हो जाता है। वहीं अगर ऑपोजिट चीज़ होती है, market ऊपर खुलता है और कॉल ऑप्शन भी ज़्यादा है तो रेजिस्टेंस लेने का चांसेस ज़्यादा है। इस वजह से जब भी market ओपन हो पहले 10-15 मिनट वेट कीजिए। Open interest जैसे ही सेटल डाउन होता है आपको क्लियर पिक्चर दिखेगी कि भाई कॉल ऑप्शन ज़्यादा है या पुट ऑप्शन ज़्यादा है। अगर कॉल ज़्यादा है तो पुट बाई कीजिए, पुट ऑप्शन ज़्यादा है तो कॉल बाई कीजिए। सपोर्ट और रेजिस्टेंस का ध्यान ज़रूर रखिएगा और एक स्टॉप लॉस के साथ काम कीजिए। पहले एक दो बार बुक ट्रेडिंग कीजिए, बैक टेस्ट कीजिए, एक बार वो कंफर्म हो जाए उसके बाद आप एक्चुअल ट्रेड लीजिए, काफ़ी अच्छा मुनाफा होगा इस सिंपल से स्ट्रेटजी से।
Thank you for watching this video. Please do subscribe for regular updates.